नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी काप इंजाब केसरी में और मैं हूँ आपके साथ रोहित उत्तम सड़क पर बाइक चलाते समय अपनी सुरक्षा सुनिशित करने के लिए हेलमेट पहनना सबसे ज़ादा जरूरी होता है जातर हाथसों में सिर पर चोट लगने के कारण लोगों की मोत हो जाती है ऐसे में हेलमेट ही सड़क पर चलने के दुरान हाथसों से सुरक्षा परदान करता है फिरहाल सिख समाज्च के लोग पगड़ी पहनने के कारण हेलमेट का इस्तमाल नहीं कर पाते लेकिन हाली में कैनड़ा की एक महीला ने अपने सिक हेलमेट के लिए काफी सुर्खयां बटोर रही है जो की अपने बच्चों के लिए पगडियों पर फिट होने वाले हेलमेट को डिजाइन करती है दरसल कैनड़ा में रहने वाली एक सिक महीला टीना सिंग को जब अपने बच्चों के लिए पगड़ी पर फिट होने वाला हेल्प नहीं मिला तो उन्होंने हेलमेट बनाने की सोची बता दे की टीना सिंग पेशे से एक डोक्टर है और वो सिक हैलमेट नाम से भी एक वेबसाइट चलाती है जिसमें वो सिक समुदायों को हैलमेट के इस्तेमाल के लिए प्रेड़ी करती रहती है उनकी इंस्टाग्राम पेज़ पर भी सिक हैलमेट को देखा जा सकता है फिराल सोशल मीडिया पर टीना सिंग के सिक हैलमेट को काफी ज़ादा सरहना की जा रही है सोशल मीडिया पर सिक हैलमेट के कई वीजी और तस्वीरे देखने को मिल रही है जो देकर यूजर इसे इस्तमाल करने और हाथों से बचनी की बाते भी करते नजर आ रहे हैं फिर आल टीना सिंग की पहल काम्याब होती नजर आ रही है कुछ यूजर्स ने सरहाना करते हुए सिख हैलमिट को सरहानी एकारे बताया तो वहीं कुछ ने सवाल करते हुए उससे अपने शहर में डिलीवरी के लिए भी पूछा क्या कहना आप सभी की इस वीडियो को लेकर हमें कमेंट में जरूर बताएगा अगर आपको वीडियो और इंफ्रमेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेर जरूर करें ताकि सभी तक ये महतरपूर्ण जानकारी पहुं सके क्या कहना आप सभी की इस वीडियो को लेकर हमें कमेंट में जरूर बताएगा सभी का पंजाब केसरी में और मैं हूँ आपके साथ रोहित उत्तम सड़क पर बाइक चलाते समय अपनी सुरक्षा सुनिशित करने के लिए हेल्मेट पहनना सबसे ज़ादा जरूरी होता है जातर हाथसों में सिर पर चोट लगने के कारण लोगों की मोत हो जाती है ऐसे में हेल्मेट ही सड़क पर चलने के दुरान हाथसों से सुरक्षा परदान करता है फिरहाल सिख समाच के लोग पगड़ी पहनने के कारण हेल्मेट का इस्तमाल नहीं कर पाते लेकिन हाली में कैनड़ा की एक महीला ने अपने सिख हेलमेट के लिए काफी सुर्खयां बटोर रही है जो की अपने बच्चों के लिए पगडियों पर फिट होने वाले हेलमेट को डिजाइन करती है दरसल कैनड़ा में रहने वाली एक सिक महीला टीना सिंग को जब अपने बच्चों के लिए पगड़ी पर फिट होने वाला हेल्प नहीं मिला तो उन्होंने हेलमेट बनाने की सोची बता दे की टीना सिंग पेशे से एक डोक्टर है और वो सिक हलमेट नाम से भी एक वेबसाइट चलाती है जिसमें वो सिक समुदायों को हलमेट के इस्तेमाल के लिए प्रेड़ित करती रहती है उनके इंस्टाग्राम पेज़ पर भी सिक हलमेट को देखा जा सकता है फिराल सोशल मीडिया पर टीना सिंग के सिक हलमेट को काफी ज़ादा सरहना की जा रही है सोशल मीडिया पर सिक हलमेट के कई वीजी और तस्वीरे देखने को मिल रही है जिदे कर यूजर इसे इस्तमाल करने और हाथों से बचनी की बाते भी करते नजर आ रहे हैं फिराल टीना सिंग की पहल काम्याब होती नजर आ रही है कुछ यूजर्स ने सरहाना करते हुए सिख हैलमिट को सरहानी एक कारे बताया तो वहीं कुछ ने सवाल करते हुए उससे अपने शहर में डिलीवरी के लिए भी पूछा क्या कहना आप सभी किस वीजो को लेकर हमें कमेंट में जरूर बताएगा अगर आपको वीजी और इंफरमेटिव लगी तो वीजो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें ताकि सभी तक यह महत्रपूर्ट जानकारी पहुं सके क्या कहना आप सभी किस वीडियो को लेकर हमें कमेंट में जरूर बताए ऐसी सभी और खबरों के लिए लाइक किजे हमारा फेस्बुक का ये पेज और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजे हमारा पेज और देखते रहे हैं पंजाब के स्ट